आयर्वेट समाधान को आप लोग आज ही सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे नौटिफिकेशन आपको मिल सकें दोस्तो नैचरल मिठाई के नाम से पहचाना जाने वाला गुड ना सिर्फ खाने में स्वादिष्ट होता है वलकि सिहत के लिए भी खजाने जैसा है अगर आपको नहीं पता इसके लावप्रत फाइदे तो आज इस वीडियो में आप जान जाएंगे आज गुड के फाइदे जानने के बाद आप इस गुड का सेवन करने लगेंगे आप देखेंगे कि आपको कितनी सारी बिमारियों में फाइदा मिला है दरसल इसको सर्दियों में खाने से ये हमारे शरीर के लिए पावर बूस्टर का काम करता है गुड में शरीर को गर्मा आइरन, फासफोरस, प्रोटीन, बिटामिन और उसके अलावा कार्वोहाइडरेट की मात्रा भी होती है 10 ग्राम गुड में कहें तो 38 कैलोरी हमें प्राप्त होती है गुड बहुत सारे सोरसे से मिलकर बना होता है जैसे खजूर के गूदे, नारियल के जूस, आदी-आदी अधिकतर देश में ये गन्य के रस के इस्तिमाल से भी बनाया जाता है गन्य के रस को वालकर इसे ठोस बना दिया जाता है गुड में बिटामिन और मिनरल भरपूर मातरा में होता है गुड की खासियत ये है कि इसे थोड़ी मातरा में डायविटीज के मरीज भी खा सकते हैं चलिए अब गुड के हम विस्तार से फाइदे जान लेते हैं गुड दोनों तरह का फायदे मंद है और दोनों तरह के फायदे आप जान लीजिए सबसे पहला है कि गुड एनरजी को बढ़ाता है बहुत ज्यादा थकान और कमजोरी महसूस होने वाले लोगों को गुड खाना बहुत फायदे मंद होता है गुड जल्दी पच जाता है इसे शुगर भी नहीं बढ़ती और आपका एनरजी लेवल बढ़ जाता है तिन बर काम करते रहने के बाद आपको जब भी थकान हो तो तुरन तो गुड खाएं थोड़ी देर में थकान दूर हो जाएगी अगला है ये हट्डियों को मजबूत बनाता है अगर आप जोड़ों के दर्द से परिशान है तो गुड आपके लिए बेहत फायदे मंद सावित होगा गुड में मौझूद केल्शियम के साथ फासफोरस हड्डियों को मजबूत बनाने में साहिता करता है इसके अलावा रेगुलर गुड के एक टुकडे के साथ अधरक लेने से सर्दियों में जोड़ों के दर्द की समस्या नहीं होगी बुज़ुर्गों को गुड की रोटी खाने से भी बहुत फायदा मिलेगा इसलिए हर खाने में चीनी की जगे आप गुड का सेवन करेंगे तो बेहतर और फायदे मंद होगा अगला है आईरन की कमी को दूर करे ऐसी बहुत सी चीज़े हैं जिनके सेवन से आईरन की कमी दूर होती है लेकिन गुड ऐसा है जिसमें आईरन बहुत ज़्यादा पाय जाता है यानि गुड आईरन का प्रमुक्त सोर्स है ये एनिमिया के मरीजों के लिए फायते मंद है इसलिए एनिमिया से शिकार लोगों को चीनी की जगे गुड खाने की सलह दी जाती है खासतोर पर मैलाओं के लिए इसका सेवन बेहद जरूरी होता है गुड खाने से आपके शरीन में जो खून की कमी है वो पूरी हो जाती है तो आज से ही गुड खाना शुरू कर दें अगला है जुकाम और खासी को ठीक करता है गुड गुड की तासीर गर्म होने की वज़े से इसके सेवन से जुकाम और खासी में काफी आराम मिलता है जुकाम के दोरान कच्चा गुड खाने से बचें इसे चाय में या लड्डू बनाकर इस्तिमाल करना चाहिए इसके अला अगला है महिलाओं के लिए बहुत फाइदिमंद है जिन महिलाओं या लड़कियों को पीरेट्स के दौरान पेट दर्द होता है उनके लिए गुड़ खाना को रहते हैं और पाचन को सही रहता है फून से खराब टॉक्सिंस को दूर करने में मदद करता है इससे बलड साफ होता है जिससे आपकी तवचा में चमक आती है साथी मुहासे और जुर्यों की समस्या भी दूर हो जाती है अगला है अस्थमा में फाइदेवंद है अस्थमा के मरीजों को भी गुड़ खाने की सलह दी जाती है गुड़ शरीर के तापपान को कंट्रोल करता है और इसमें एंटी अलर्जिक गुणों के कारें इसका सेवन अस्थमा के मरीजों के लिए बहुत लावगारी होता है तो दोस्तो अगर इतना सारा आप फाइदा प्राप्त करना चाते हैं तो आज से ही गुड़ खाना शुरू कर दीजिए। दोस्तो आईरवेज समाधान जीवन जीने की एक पद्दती है जिसमें बताये गए इनुसके वैद्यों की राय के मताविक होते हैं। जीवन को निरोग बनाने के लिए सब्सक्राइब लाइक और शेर कीज़े आईरवेज समाधान क्योंकि आईरवेज समाधान है हर रोग का निदान।